आज आपण बघणार आहे कस्तुरी मराठीमधला एकाग्रता नावाचा चॅप्टर. तर हा एकाग्रता लेसन जो आहे it is dedicated to Swami Vivekananda. Swami Vivekananda का पूरा नाम नरेंद्रनाथ दत्त था। नरेंद्रनाथ का ही शॉर्ट फॉर्म नरेंद्र या नरेन कह के उनके जो आसपास के लोग हैं उनको बुलाते थे। तो उनके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दूँ। स्वामी विवेकानंद जो है, जो कि नरेंद्रनाथ दत्त भी उनका नाम है, वो एक बहुत ही अच्छी बंगाली फैमिली में बॉर्न हुए थे। वेल टू डू फैमिली थी। उनके जो पिताजी थे वो जो कलकत्ता का कोर्ट है वहाँ पे अटर्नी थे। उनकी जो माता थी वो भी बहुत अच्छी पढ़ी लिखी और पूजा में मानने वाली लेडी थी। तो उनके पिता जो कि बाहर थे, बहुत बड़े अटर्नी थे, तो उनके संस्कार और उनके माता के स्पिरिचुअल रिलीजियस संस्कारों से विवेकानंद जी का व्यक्तिमत्व बना था। ओके, तो शुरू करते हैं आज का चैप्टर। एकाग्रता। एकाग्रता का मतलब क्या होता है दोस्तों? फोकस, कॉन्सेंट्रेशन। स्वामी विवेकानंद यांच्या लहानपणीची कथा आहे। स्वामी विवेकानंद इनके लहानपणीची मीन्स बचपन की ये स्टोरी है, कथा मीन्स स्टोरी। एकदा एक लोहार लोखंडाच्या कोयत्याला धार लावत होता। लोहार, लोहार मीन्स ब्लैकस्मिथ। क्या कर रहा था वो? लोखंडाच्या, लोहे के, आयन के कोयत्याला, कोयता एक तरह का चाकू होता है बहुत बड़ा सा, उसको वो क्या कर रहा था? धार लावत होता, उसको वो शार्पन कर रहा था। आपने देखा है कभी ब्लैकस्मिथ? ये ऐसे होता है, ओके। तो ये होता है लोहार। इसके हाथ में देखो ऐसे गरम कुछ तो लाल रंग का होता है, ये आग में लोहे को तपाते हैं और उसको फिर ठोक ठोक के उनकी मर्जी के अनुसार वो उसको शेप देते हैं। भट्टीत लालबुंद तापवून तो त्यावर घणाने घाव घालत विशिष्ट आकार देत होता। पहले जो है ऐसे कोई बड़े फैक्ट्रीज नहीं होते थे, सब चीज़ें जो है कारागिरों को मेहनत से हाथ से बनाना पड़ती थी। तो कैसे करते थे? भट्टी जो थी अभी हमने देखा, उसमें उसको लोहे को बहुत लाल करते थे। लाल बुंद तापवून, तापवून मीन्स गरम करके, तो त्यावर घणाने घाव घालत विशिष्ट आकार देत होता। घणाने घाव घालने, will see that what is it.
तो ये देखो, यह दूसरा पिक्चर है, यहाँ पे ये घन है, इसको ये जो रखा हुआ है यहाँ पे, इसको बोलते हैं घन। तो उस पे ऐसे घाव घालते हैं, ऐसे इसको पकड़ के रखा जाता है, एक इंसान इसको पकड़ के रखता है और दूसरा जो है वो उसके ऊपर ऐसे मारता है। ओके, तो इस प्रकार से उसको शेप अप किया जाता है। तो देखते हैं फिर आगे क्या हुआ। तो उन्होंने क्या देखा कि एक लोहार था जो कि ऐसे शेप दे रहा था। ठीक है, तो अब ये लोग पहुंचे क्या उसके पास में? त्याच वेळी स्वामी विवेकानंद आपल्या वडिलांबरोबर फिरायला निघाले होते। अब जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया, स्वामी विवेकानंद की जो फैमिली थी वो उस ज़माने के काफ़ी अच्छे लोग थे। उनके यहाँ गाड़ियाँ थी, अच्छे खाते पीते थे, बड़े से कोठी में रहते थे। कोठी मतलब बंगलो टाइप घर। घोड्याच्या पायाला नाळ ठोकून घेण्यासाठी त्यांच्या वडिलांनी बग्गीला त्या लोहाराच्या दुकानासमोर थांबायला सांगितली। घोड़ा, घोड़े, घोड़े की बग्गी होती है, घोड़ा गाड़ी या फिर उसे बग्गी भी बोलते हैं। तो क्या करते थे पहले, जो जानवर होते थे, जानवर होते थे, उनके पाँव को नाल ठोकी जाती थी। तो उन्होंने क्या किया, वो लोग चले थे घूमने के लिए, तो फिर उन्होंने उस लोहार के वहाँ पे गाड़ी रोक दी अपनी। ये इस टाइप की बग्गी होती है जिसको आगे घोड़ा लगा होता है और पीछे यहाँ पे एक यहाँ चलाने वाला होता है और पीछे लोग बैठे होते हैं। तो फिर उनके पापा ने बोला कि चलो उस लोहार के यहाँ रुक जाते हैं। तो आगे क्या हुआ, अब देखते लोहार ने किया कि नहीं। बराच वेळ झाला तरी त्या लोहाराचे काम तसेच चालू होते। ये लोग जाके रुक गए, उसको शायद आवाज़ भी दे दी होगी, पर उस लोहार का ध्यान ही नहीं था। काफ़ी देर हो चुकी पर वो काम कर ही रहा था। त्याच्या आजूबाजूला काय चालले आहे याकडे त्याचे लक्ष नव्हते। उसका बिल्कुल ध्यान नहीं था। त्याच्या आजूबाजूला आसपास क्या चल रहा है इसकी तरफ उसका ध्यान ही नहीं था। तो त्याच्या कामात एवढा गर्क होता। शेवटी त्याला हाक मारल्यावर तो गडबडला। गर्क होता, गर्क होता मीन्स बिजी होता। कभी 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 हम भी ऐसे अ, किसी काम में से खो जाते हैं। सपोज आप कलरिंग कर रहे हो, ड्राइंग कर रहे हो, जब भी आप अपना फेवरेट काम करते हो तब आप उसमें इतना गड़ जाते हो कि आसपास क्या चल रहा है आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। होता है ना, मम्मा बोलती है अ, मैं कितनी देर से आवाज़ दे रही हूँ तुम्हें, आते क्यों नहीं हो, होता है ना। जैसे उसको उन्होंने आवाज़ दी, हाक मारली, हाक मारली मीन्स उसको आवाज़ दी, तो गडबडला मीन्स वो बहुत फोकस से उसका काम कर रहा था और उस उसे डिस्टर्ब हो गया कि अरे क्या हो गया, मुझे किसने आवाज़ दी क्या।
डोक्यावरची टोपी कशीबशी सावरत तो लगबगीने उठला। अब पहले के जो लोग थे, अब आपने विवेकानंद जी का भी फोटो देखा होगा तो सिर पे कुछ ना कुछ पहनते थे। कभी वो टोपी होती थी, कभी पगड़ी होती थी, तो कभी कुछ होता था। तो उसने क्या किया, वो गिरते गिरते बची टोपी, तो वो सावरत, सावरत मीन्स संभलते हुए, तो लगबगीने उठला, जल्दी जल्दी उठ गया वो। आणि हात जोडून बग्गीकडे धावतच आला। जैसे कि मैंने आपको बोला कि जो विवेकानंद जी थे उनके जो पिता थे वो साहूकार टाइप के थे, मतलब बहुत अमीर लोग थे। अब पहले ऐसा था कि जो अमीर लोग थे वो ऐसे लोगों से काम करवा के उनको अच्छे खासे पैसे देते थे, तो लोग एक दूसरे का रिस्पेक्ट करते थे। अब आ, वो जो लोहार था उसको लगा अरे बाप रे अब इनको गुस्सा ना आ गया हो कि अरे आवाज़ दे रहे और मैं तो आया ही नहीं। तो उसने क्या किया, हात जोडून बग्गीकडे धावतच आला। जब हम किसी को ऐसे रिस्पेक्ट दे के अरे सॉरी मैंने सुना नहीं तुम्हारी बात, ऐसे बोलते हो तो सामने वाले को गुस्सा नहीं आता है। तो वो बग्गीकडे धावतच आला। एक सामान्य लोहार आपल्या कामात एवढा एकाग्र होऊ शकतो हे विवेकानंदांनी पाहिले। मतलब ये लोहार जो कि एक नॉर्मल इंडिविजुअल है, एक नॉर्मल सा कारागिर है, ये अपने काम में इतना ज़बरदस्त बिजी हो सकता है, इतना फोकस्ड हो सकता है, ये विवेकानंद जी ने देखा। उनके ऊपर उसका क्या असर हुआ होगा? हा प्रसंग त्यांच्या मनावर कोरला गेला। कोरला गेला means he remembered it for forever, like वो कभी नहीं भूले उस बात को। एक तो बचपन में हम जो होते हैं वो थोड़े से नाइव होते हैं और कैसे गीली मिट्टी जल्दी आकार पकड़ती, उस तरह से छोटी छोटी बातों का भी हम पे अच्छा या बुरा असर होता है। तो वो तो छोटे से थे, तो उन्होंने देखा और उनके मन पे क्या असर हुआ? अशी एकाग्रता जर असेल तरच काम परिपूर्ण होऊ शकते। अगर हमने बहुत फोकस से कोई काम किया तो क्या होगा, हमारा जो हर काम है परिपूर्ण होगा, बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। ही शिकवण त्यांना पुढेही उपयोगी पडली। इस इस बात को वो कभी नहीं भूले। बचपन में अगर हम अच्छी चीज़ें सीखते हैं ना तो हमें लाइफ लॉन्ग काम में आती है। इसलिए तो आपके आसपास के जो भी लोग हैं वो आपको अच्छी बातें ही बताते हैं। आगे क्या हुआ, बाद में जो विवेकानंद जी हैं वो कॉलेज की पढ़ाई करने के लिए कहीं दूर गए, जहाँ के वो घर पे तो नहीं थे, बाहर कहीं हॉस्टल वगैरह में थे। तो देखते क्या हुआ, कॉलेजचा अभ्यास करत असताना तासन तास ते एकाग्रचित्त होऊन वाचन करत।
कॉलेज की पढ़ाई उन दिनों में बहुत डिफ़िकल्ट मानी जाती थी। पहले तो लोग स्कूल नहीं जाते थे, अगर स्कूल पहुंच गए जैसे तैसे तो घर की खेती थी, बिजनेसेस थे, वही करते थे। हर कोई कॉलेज की पढ़ाई करने के लिए सक्षम नहीं था। तो क्या करते थे विवेकानंद जी जब कॉलेज गए तो वो तासन तास बहुत सारे घंटों तक क्या करते थे, एकाग्रचित्त होऊन वाचन करत, वो रीडिंग करते रहते थे। कॉलेजच्या हॉस्टेलमध्ये राहत असताना एकदा ते वाचन करत होते। एक बार वो क्या कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे। तेवढ्यात एक लग्नाची वरात वाजत गाजत तेथून जात होती। वो क्या कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे। उतने में क्या हुआ, लग्नाची वरात, लग्ना म्हणजे शादी, वरात मीन्स बारात। क्या हो रहा था, अब आपने देखा होगा बैंड बाजों के साथ बहुत सारी शादियाँ, शादियों की जो बारातें निकलती है उसमें बैंड बाजा होता है। और आजकल तो भी काफ़ी लोग बारात में ये बैंड बाजा लाते हैं। पहले जो अच्छे लोग थे, थोड़े बहुत अमीर होते थे, वही ये सब अफोर्ड करते थे। तो हर बार कोई लग्नाची वरात या फिर बारात जो है नहीं निकलता था। तो it was very amazing thing for all of the people. तो लोग दौड़ दौड़ के जाते थे, अरे किसकी शादी है, क्या गाना बज रहा है, देखते थे सब लोग। इस टाइप की, ठीक है। तो ये दूल्हा दुल्हन और ये सब लोग ऐसे जाते थे और ये ऐसे सब वाद्य बजाते थे। विवेकानंदांचे मित्र धावतच मिरवणूक पाहायला निघाले। अब विवेकानंद जी अकेले तो नहीं रहते थे हॉस्टल में, और भी बच्चे रहते थे उनके साथ में। तो उनके जो दोस्त थे वो दौड़ दौड़ के गए और जहाँ से जगह मिले, खिड़की हो गैलरी हो, वहाँ से वो देखने लग गए बारात को। मिरवणूक मीन्स वरात। तेवढ्यात तिथे मुख्याध्यापक आले। तो पहले अब बच्चे जो थे घर से दूर रहते थे, जो उनके प्रिंसिपल वगैरह थे, टीचर्स थे, वो उनको ऐसे विजिट करते रहते थे कि अरे हॉस्टल में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही, बच्चे अच्छे तो हैं, ये सब देखने के लिए वहाँ पे टीचर्स आते थे। तो मुख्याध्यापक मीन्स कौन, उनके प्रिंसिपल आ गए। खोलीत वाचत असलेल्या विवेकानंदांना त्यांनी विचारले। तो उन्होंने देखा कि उनके सारे दोस्त तो गए बारात देखने, उन वो क्यों नहीं गए। नरेन, अब नरेंद्र नाथ का उन्होंने बोला, नरेन आत्ता इथून वाजत गाजत कोणाची मिरवणूक गेली? तो उन्होंने उनको पूछा विवेकानंद जी को कि अरे अभी यहाँ से बारात गई ना, किसकी थी, शादी की थी कि क्या चीज़ की थी? तो विवेकानंद जी क्या बोलते हैं, विवेकानंद आश्चर्यचकित होऊन म्हणाले, आश्चर्यचकित सरप्राइजिंगली बोले वो, मिरवणूक आत्ता इथून गेली, अरे यहाँ से कुछ गया क्या, अभी गया, यहाँ से गया। तो ऐसे वो खुद ही सरप्राइज थे कि अरे यहाँ से कुछ गया, मुझे तो पता भी नहीं।
अतिशय आनंदित होत मुख्याध्यापक म्हणाले, नरेन, अशी एकाग्रता असेल तर कोणतीही गोष्ट तुला अशक्य वाटणार नाही. उनके जो मुख्याध्यापक थे तो वो तो बेहद खुश हो गए उन पे, बोले कि बाप रे, इतना ज़्यादा फोकस स्टूडेंट है मेरा। क्योंकि फोकस करना एक थोड़ा सा ना डिफ़िकल्ट माना जाता है कि आसपास ध्यान नहीं देना। हम कहते हैं ना, अरे मैं पढ़ रहा हूँ, टीवी मत लगाओ, मैं पढ़ रहा हूँ, कोई ज़्यादा ज़ोर से बात मत करो। तो उनके तो पास से बारात गई तो वो भी उनको पता नहीं चला। तो भी क्या बोले उनके मुख्याध्यापक, नरेन, अशी एकाग्रता असेल तर कोणतीही गोष्ट तुला अशक्य वाटणार नाही, तुम तो सब कर सकते हो, सब कुछ। स्वामी विवेकानंद प्रत्येक गोष्टीचे एकाग्रचित्ताने मनन चिंतन करत. त्यांच्या गुणांमुळे त्यांना कुठेही अपयश आले नाही. मनन और चिंतन ये दो चीज़ें अलग होती है. एक बार आप पढ़ लो, उसके बाद में उसका मनन करो, लाइक उसको रट लो, एक एक ही चीज़ को दो तीन चार बार आप उसको पढ़ लो, उसको बोला जाता है मनन। और चिंतन मतलब उस बारे में आप सोचो, एक कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा है उसके बारे में आप चिंतन करो, तो मतलब उसके बारे में सोचते रहो, तो क्या होगा, वो टॉपिक जो है आपका पक्का हो जाएगा। उनके इन गुणों की वजह से उनको कभी भी अपयश नहीं मिला। तो ये था हमारा चैप्टर। अब हम देखेंगे इसका स्वाध्याय। ओके, तो स्वाध्याय में क्या है, सबसे पहले हम देखेंगे शब्दार्थ। शब्दार्थ मतलब बग्गी मतलब घोड़ा गाड़ी, ये हम देख चुके हैं। अब नेक्स्ट है लगबगीने। लगबगीने म्हणजे घाई घाईने, जल्दी जल्दी में, वो नहीं लोहार उठ के आता है। गर्क होणे, तल्लीन होणे, तल्लीन होना म्हणजे गढून जाणे। एकाग्रचित्त होणे, मन लावून काम करणे। Next we will start with the question and answers. पुढील प्रश्नांची उत्तरे लिहा। लोहार काय काम करत होता? उत्तर आहे लोहार लोखंडाच्या कोयत्याला धार लावत होता। दुसरा प्रश्न, विवेकानंदांच्या मनावर कोणता प्रसंग कोरला गेला? उत्तर आहे विवेकानंदांच्या मनावर लोहाराच्या एकाग्रचित्ताने काम करण्याचा प्रसंग कोरला गेला। कोणती शिकवण विवेकानंदांना पुढे उपयोगी पडली? उत्तर आहे एकाग्रता असेल तर काम परिपूर्ण होऊ शकते, ही शिकवण विवेकानंदांना पुढे उपयोगी पडली। तर इथे आपले प्रश्न संपले।
पुढे बघू कोण कोणास म्हणाले. किसने किसको बोला? नरेन आत्ता इथून वाजत गाजत कोणाची मिरवणूक गेली? उत्तर आहे हे वाक्य मुख्याध्यापकांनी विवेकानंदांना म्हटले. क्षमा करा सर मी इथेच होतो पण वाचनात गुंग झाल्यामुळे मला मिरवणूक गेल्याचे कळलेही नाही. तो ये जो वाक्य है ये किसने बोला था? हे वाक्य विवेकानंदांनी मुख्याध्यापकांना म्हटले. नरेन अशी एकाग्रता असेल तर कोणतीही गोष्ट तुला अशक्य वाटणार नाही. हे वाक्य मुख्याध्यापकांनी विवेकानंदांना म्हटले. पुढे बघूयात कोण ते लिहा. कोयत्याला धार लावणारा लोहार. बग्गीतून फिरायला निघालेले विवेकानंद आणि त्यांचे वडील. एकाग्र चित्ताने वाचन करणारे स्वामी विवेकानंद. आनंदित होणारे मुख्याध्यापक. जर तुम्ही अगर आप पूरा चैप्टर अच्छे से मन लगा के पढ़ो ना तो ये आपके लिए बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन है पुढील शब्दांचे वचन बदला. आजी आज्जा. आजी कौन होता है? ग्रैंड मदर. तो मराठी में एक आजी होती है, मल्टीपल रही तो आज्जा. घरे घर. घरे is already plural of home, so उसका सिंगुलर होगा घर. गाडी गाड्या. वचन बदला मीन्स अगर एक वचन है तो उसका बहुवचन करो, बहुवचन है तो उसका एक करो. गाडी गाड्या. अंग अंगे. शिंगे शिंग. शिंगे क्या होता है? जो हॉर्न्स होते हैं एनिमल्स के सिर के ऊपर, उसे बोलते हैं शिंगे. ओके, तो अब नेक्स्ट देखते हैं. पाठातील पाच क्रियापदे लिहा. लावत होता. क्रियापद क्या होता है? क्रियापद यानी कि जो आपकी क्रिया को पूर्ण करता है, वर्ब मतलब कि क्रियापद. देत होता, निघाले होते, हाक मारली, गर्क होता, गडबडला, उठला. तर हे झाले आपले क्रियापद.